नमस्कार दोस्तों, मैं आरजे वर्षा अग्रवाल Radio Hindustan में आप सभी का स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आज मैं लाई हूँ एक प्यारा सा टॉपिक जिसका है नाम हुस्न। हुस्न के नाम से ही सभी की आंखें चार होने लगती है। जी हाँ, हुस्न जाना की तारीफ मुमकिन नहीं, आफरी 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 आफरी। ये गाना तो सभी ने सुना होगा, बहुत ही चर्चित रहा है। तो आज हम इसी चर्चित विषय पर यानी चर्चित टॉपिक पर चर्चा कर रहे हैं। हुस्न जाना की तारीफ मुमकिन नहीं, हुस्न पर तो चर्चाएं हमेशा ही होती आई हैं। हुस्न को इश्क ने हमेशा ही सराहा है। अच्छा सौंदर्य हमें हमेशा ही आकर्षित करता है। इवन तो हम कहीं भी जाते हैं तो सुंदर स्मार्ट महिला को देखकर हक्के बक्के रह जाते हैं, उसकी तरफ देखते ही रह जाते हैं। फिर चाहे वो कोई पुरुष हो या महिला, सुंदरता ने हमेशा ही सभी को मोहित किया है। जब हम पिक्चर भी देखते हैं तो हीरोइनों को बड़े पर्दे पर इतना सुंदर दिखाया जाता है कि हम देखते ही अवाक हो जाते हैं, खो जाते हैं उनकी दुनिया में और कोशिश करते हैं घर आकर के कुछ न कुछ तरीके से अपने चेहरे की सुंदरता को बढ़ाएं। पर दोस्तों, सच कहूँ ना तो सुंदरता सिर्फ त्वचा की ही नहीं परंतु मन की भी होती है। मैंने एक वाक्य सुना था कि एक औरत स्किन डॉक्टर के पास आती है और हमेशा कहती कि प्लीज डॉक्टर साहब, मेरे गोरे होने का कोई उपाय बताएं। तो डॉक्टर ने पहले पहले तो उसे कई क्रीम बताई, पर महिला पर कोई असर न हुआ। तब महिला फिर से जाकर डॉक्टर के पास कहने लगी कि प्लीज डॉक्टर साहब, मुझे ऐसी क्रीम दीजिए जिससे कि मेरी स्किन गोरी हो जाए। और वह रोने लगी। तब डॉक्टर ने उसे पूछा कि तुम रो क्यों रही हो? तुम तो मुझे बहुत सुंदर लगती हो, सांवली बहुत ही प्यारी लगती हो, ऐसे रोने का क्या फायदा? तो उस औरत ने कहा कि डॉक्टर साहब, मेरे हस्बैंड मुझे कभी साथ नहीं ले जाते और हमेशा कहते हैं कि तुम मेरे संग अच्छी नहीं लगती या तुम्हारा कलर मेरे से मैच नहीं करता। मेरे पति कालेपन के लिए मुझे हमेशा ही कोसते रहते हैं। तब ये सब सुन के डॉक्टर की आंखों में आंसू आ गए। दोस्तों, कितने अफसोस की बात है कि हम सुंदरता को सिर्फ गोरेपन के तराजू में ही तोलते हैं। काले गोरे का भेद भला क्यों करते हैं पता नहीं। सच कहूँ तो अगर मैं अपनी बात कहूँ तो मुझे तो सांवला रंग बहुत पसंद है। हम हमारे कृष्ण के सांवले रंग को बहुत ही पसंद करते हैं, जैसे सांवला सलोना कृष्ण कन्हैया। तो चाहे कोई काला हो या गोरा, अगर व्यक्ति या महिला मन से सुंदर है, व्यक्तित्व की धनी है, तो चाहे वह काली हो या गोरी, क्या फर्क पड़ता है। हमें तो उसके स्वभाव से उसको नापना चाहिए या उसकी बातों से, उसके कर्मों से। ईश्वर ने हम सबको जैसा बनाया है बहुत खूब बनाया है। तो अपने ऊपर विश्वास रखें और ब्यूटी क्रीम्स को लगाना बंद करें। और यदि कोई आपसे काले गोरे का भेद करे ना, तो फिर उसे नासमझ समझे और उसे माफ कर दे। और मस्त होकर हमेशा गाते रहें कि मैं अलबेली झूमूं अकेली। तो कैसा लगा मेरा ये हुस्न जाना की तारीफ़। तो इसी के संग आप सभी सुनते रहिएगा हमेशा Radio Hindustan में मुझे, यानी वर्षा अग्रवाल को, और मैं अच्छे अच्छे ऐसे टॉपिक्स लेकर आती रहूँगी।